आप देख रहे हैं समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया में sai_news.
नमस्कार दोस्तों, समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की sai_news में एक बार फिर आपका स्वागत है। पितृमोक्ष अमावस्या पर दीपदान का अपना अलग महत्व है। पितृमोक्ष अमावस्या पर जगह जगह दीपदान किए गए। समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की sai_news के लिए अशोक सोनी की रिपोर्ट। सिवनी नगर शिव की नगरी कहलाती है और शिव की नगरी के ऐतिहासिक मठ मंदिर के प्रांगण में स्थित मठ तालाब के मुहाने पर ये दीपदान आप करते हुए देख सकते हैं श्रद्धालुओं को। समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की sai_news के लिए अशोक सोनी की रिपोर्ट। अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को सर्वपितृ मोक्ष अमावस्या कहा जाता है। इस तरीके की मान्यता है कि इस दिन ज्ञात अज्ञात सभी पितरों का श्राद्ध करने से आत्मा तृप्त होती है और उन्हें मोक्ष मिलता है। इस दिन पितरों के नाम पर श्राद्ध कर्म, पिंडदान और तर्पण किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार श्राद्ध पक्ष की अमावस्या पर कुछ विशेष उपाय करने से पितृ प्रसन्न होते और पितृदोष भी कम हो जाता है। इन सब के साथ ही शाम के समय एक छोटा सा काम अवश्य करना चाहिए, जिस तरीके की मान्यता है। ऐसा करने से पितृ काफ़ी प्रसन्न होते हैं और सुख समृद्धि का आशीर्वाद भी देते हैं। पितृमोक्ष अमावस्या पर शाम के समय दीपदान करने का एक विधान बताया गया है और इस विधान को अगर आप किसी पीपल के वृक्ष के किनारे स्थित सरोवर में इसे करते हैं तो आपको कई गुना अधिक इसका पुण्य लाभ मिलता है। समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की sai_news के लिए अशोक सोनी की रिपोर्ट। मठ मंदिर जिसके बारे में ये कहा जाता है कि यहाँ शिवलिंग की स्थापना आदि shankracharya के द्वारा की गई थी और मठ मंदिर में स्थापित शिवलिंग, इस तरीके की मान्यता है कि मठ मंदिर में स्थापित शिवलिंग एवं काशी विश्वनाथ का शिवलिंग एक ही आकार का स्थापित किया गया था, एक ही दिन स्थापित किया गया था और आदि shankracharya के द्वारा दोनों की स्थापना की गई थी। यहाँ आप देख सकते हैं मठ तालाब में दीपदान लोग कर रहे हैं। वैसे पुण्यसलिला पैनगंगा के लखनवाड़ा घाट पर भी दीपदान हुआ, जिसके बारे में हम पृथक से आपको खबर दिखाएंगे। फिलहाल आप जो देख रहे हैं वो मठ मंदिर प्रांगण में स्थित मठ तालाब में दीपदान का ये नज़ारा आपको दिखाई दे रहा होगा। अद्भुत अलौकिक धार्मिक भावनाओं से पूरी तरह लवरेज आपको यहाँ पर ये नज़र आ रहा होगा। देखिए किस तरह महिलाएं पुरुष सभी यहाँ पर दीपदान करते हुए आपको दिखाई दे रहे होंगे।
पितृमोक्ष अमावस्या 2 अक्टूबर बुधवार को मनाई गई और इस दिन दीपदान किया गया। दीप जलाकर उसे जल में प्रवाहित किया जाता है। बहते हुए पानी में अगर आप प्रवाहित करते हैं तो वो बहुत अच्छा माना गया है शास्त्रों के हिसाब से। वैसे सरोवर में भी, तालाब में भी आप दीप को प्रवाहित कर सकते हैं। एक अद्भुत अलौकिक नज़ारा यहाँ पर दिखाई देता है। कितना सुंदर यहाँ नज़ारा आपको दिखाई दे रहा होगा। समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की sai_news के लिए अशोक सोनी की रिपोर्ट। शिव की नगरी के ऐतिहासिक मठ मंदिर प्रांगण में स्थित मठ तालाब का ये हम आपको नज़ारा दिखा रहे हैं। महिलाएं, पुरुष, बच्चे, बुजुर्ग, अधेड़ सभी यहाँ आपको दिखाई दे रहे होंगे। दीपदान करने सभी आ रहे हैं और जो लखनवाड़ा जाने में सक्षम थे वे लखनवाड़ा चले गए। और ये पीपल के वृक्ष की टहनियाँ आपको दिखाई दे रही होंगी जो मठ मंदिर प्रांगण में स्थित है। कितना सुंदर रूप लिए मठ मंदिर आपको दिखाई दे रहा होगा। कितनी सुंदर साज सज्जा सजावट यहाँ पर, और राधा कृष्ण मंदिर दाएं हाथ तरफ भी आपको दिखाई दे रहा होगा। मठ तालाब की सीढ़ियों में दीप जलाकर प्रार्थना करते श्रद्धालु यहाँ आपको दिखाई दे रहे होंगे। समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की sai_news के लिए अशोक सोनी की रिपोर्ट। पार्श्व में आपको घंटों की, मठ मंदिर के घंटों की आवाज़ भी सुनाई दे रही होगी। अद्भुत अलौकिक नज़ारा यहाँ पर दिखाई देता है। यहाँ जानकार विद्वान बैठकर यहाँ पर पूजन पाठ भी कराते हैं। ये आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर बैठकर पूजन पाठ कराते हुए ब्राह्मण देव भी दिखाई दे रहे होंगे। समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की sai_news के लिए अशोक सोनी की रिपोर्ट। अगर आपको समाचार_एजेंसी_ऑफ_इंडिया की sai_news में खबरें पसंद आ रही हो तो इन्हें लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलिए। साथ ही कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए कि आपको सारी खबरें कैसी लग रही हैं। फिलहाल इजाज़त लेना चाहेंगे, हम फिर हाजिर होंगे। जय हिंद।